हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने YouTube channel HSSC students unity. तो दोस्तों, जैसा आप सभी को पता है कि gram sachiv का एग्ज़ाम है वो दिसंबर में होना था। आप सभी को पता है दिसंबर में होना था, छब्बीस सत्ताईस के अट्ठाईस के आसपास इसकी जो है डेट थी gram sachiv की एग्ज़ाम की दिसंबर में। लेकिन सभी को पता है कि एक हफ्ते पहले नोटिस आया गया कि जनवरी में वो आपका दिसंबर में एग्ज़ाम नहीं होगा, पोस्टपोन्ड हो गया। और जो नई डेट आई वो क्या आई, जनवरी में सात आठ नौ जनवरी को जो है आपका एग्ज़ाम होगा, ये आप सभी को पता है, ठीक है। अब ये एग्ज़ाम क्या जनवरी में भी नहीं होगा एग्ज़ाम? अब ये बात सुनो, क्या जनवरी में भी नहीं होगा एग्ज़ाम? क्योंकि जो डेट आई हुई है क्या इस डेट को एग्ज़ाम होगा या नहीं, क्या कारण है? ये कारण है जो वो मैं दिखाने के लिए आपको आया हूँ। ये आप इससे अंदाज़ा लगाइए क्या जनवरी में एग्ज़ाम होगा या नहीं। तो ये कारण है, अगर कुछ तो चेंज करना पड़ेगा hssc को, ठीक है, जो मैं ये कारण दिखाऊंगा आपको। तो सबसे पहले गाइस, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करें, वीडियो को Like करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जो भी मैं वीडियो अपडेट लेके आऊँ वो आपके नोटिफिकेशन सेशन में आ जाए, जो नोटिफिकेशन है उसमें आपकी वीडियो आ जाए। अब दिखाता हूँ मैं आपको ये कारण जो है gram sachiv का एग्ज़ाम जनवरी में ना होने के कारण मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखो आप, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हो कि मेल कांस्टेबल के जो हैं ये है जीडी की, उसकी मेल कांस्टेबल जीडी की जो है डीवी की date, PMT and document verification, physical measurement test और जो है आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब से स्टार्ट हो रहे हैं, तीन जनवरी से बीस जनवरी तक चलेंगे। ये बात आप ध्यान से देखना एक बार, जो मैं ये आपके लिए लेके आया हूँ स्क्रीनशॉट। ये मेल कांस्टेबल का है, नोटिस में आया हुआ है भाई, जो डीवी आपके तीन जनवरी से स्टार्ट होंगे और बीस जनवरी तक चलेंगे, ठीक है भाई। ये आपको यहाँ पर देख लिया। अब मैं दिखाता हूँ आपको दूसरी चीज़, ये देखो आप, तो आप जैसा स्क्रीन पर देख रहे हो ये है gram sachiv पटवारी कैनल पटवारी का एग्जाम नोटिस जो hssc ने डाला था। ये देखो आप स्क्रीन पर, ये है सात जनवरी, आठ जनवरी और नौ जनवरी, और ये नौ जनवरी। ये आपका एग्जाम होना था सात आठ नौ जनवरी को। लेकिन दूसरा क्या हो गया, डीवी कब से स्टार्ट है मेल कांस्टेबल के, वो है आपके ये रे डीवी, मेल कांस्टेबल के डीवी जो स्टार्ट है वो तीन से है बीस जनवरी। और जो ये gram sachiv की डेट है ये तीनों क्या है, इस मेल कांस्टेबल के पीएमटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बीच में आ रही है।
देख लो तीन जनवरी और सात आठ नौ जनवरी इन तारीखों के बीच में आ रही है, ठीक है। और gram sachiv का होना है आपका एग्ज़ाम सात आठ नौ जनवरी को, और ये डेट है जो मेल कांस्टेबल के पीएमटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बीच में आ रही है। अब यहाँ से दो बातें हो सकती है, या तो इन तारीखों को किसी का जो है पीएमटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा सात आठ नौ जनवरी को, चाहे तो किसी का डीवी या जो पीएमटी है वो नहीं होगा। hssc ये करेगा भाई सात आठ नौ को gram sachiv का एग्ज़ाम है, उसमें हम डीवी और जो है पीएमटी फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट नहीं कराएंगे, या होगा आपका gram sachiv का एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड। दो कारण हो सकते हैं भाई, दो ही चीज़ है। या gram sachiv का एग्ज़ाम जो है आपका जनवरी के लास्ट में जा सकता है या फरवरी के पहले हफ्ते में, ठीक है। ये डेट जो है वो मिसमैच हो गई, जो है एक चीज़ तो आपको कैंसिल करनी पड़ेगी, चाहे तो उस दिन डीवी नहीं होगा किसी भी कांस्टेबल वाले, क्योंकि कांस्टेबल वाले बच्चे जो हैं वो gram sachiv के एग्ज़ाम में काफ़ी बच्चे जो हैं वो बैठेंगे, ठीक है। तो वो क्लैश हो चुका है यहाँ पर एग्ज़ाम डेट का, आप देख लो क्लैश हो चुका है यहाँ एग्ज़ाम डेट का भाई, ठीक है। मेल कांस्टेबल के साथ gram sachiv की एग्ज़ाम का जो है क्लैश हो चुका है। अब यहाँ पर ये जो है अपडेट मैं आपके लिए लेके आया था, चाहे तो gram sachiv का एग्ज़ाम आगे जाएगा, आगे नहीं जाएगा तो सात आठ नौ जनवरी को किसी का पीएमटी और डीवी जो है वो नहीं होगा। ये hssc कुछ ना कुछ करेगा भाई, ठीक है, ये बात है, क्योंकि जो मेल कांस्टेबल वाले बच्चे हैं वो gram sachiv का एग्ज़ाम भी बहुत ज़्यादा संख्या में जो है वो gram sachiv का एग्ज़ाम देंगे। तो भाई ये अपडेट मैं आपके लिए लेके आया था। अब आप खुद ही डिसाइड कर लेना भाई इसमें क्या होगा क्या नहीं, कमेंट जरूर करना वीडियो के नीचे। ये अपडेट जो है मैं लेके आया था इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो को आपका पूरा देखने के लिए thank you. अगर चैनल पर नए हो चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज की वीडियो में इतना ही। भगवान करे आप सबका दिन शुभ रहे।